हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ राजस्थानी स्टाइल से मिर्ची फ्राई। आप इसे इंस्टेंट पिकल भी कह सकते हैं क्योंकि इसका टेस्ट बिल्कुल हरी मिर्च के अचार की तरह ही आता है। चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ मोटी वाली मिर्च ली है जिसको मैंने बीच में से काट लिया है। अब इसके बीज मैंने बिल्कुल अलग कर दिए हैं। आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। मसाले मैंने बिल्कुल बेसिक लिए हैं, हल्दी पाउडर, चिली पाउडर, हींग, नमक और थोड़ा यहाँ आधा चम्मच मैंने डाला है सरसों का तेल, जिससे कि मसाले का अच्छे से कोट हो जाएंगे मिर्ची के अंदर। अब इन मिर्च के अंदर के हिस्से में मैं ब्रश की हेल्प से ये मसाला जो है अच्छे से ब्रश कर लूँगी। आप हाथ से भी लगा सकते हैं अगर आपके पास ब्रश नहीं है। अब एक पैन में मैंने लिया है बिल्कुल आधा चम्मच सरसों का तेल, इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद में मैंने इसमें डाल दिया है 1/4 चम्मच जीरा और 1/4 चम्मच राई। इसमें सौंफ और मेथी दाना भी आप डाल सकते हैं, मैंने यहाँ नहीं डाला है। अब ये जो चिली हमने भरी थी यानी मसाला जिसमें लगाया था, इसको हम सीधा पैन में डाल देंगे। थोड़ा सा नमक मैंने स्प्रिंकल किया, नमक का ध्यान रखें, नमक हमने मसाले के अंदर भी मिलाया था। 2 या 3 मिनट हम इसे खुला ही पकाएंगे और इसमें खटाई के लिए हम डालेंगे आधे नींबू का रस। आप चाहें तो अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब ये बिल्कुल रेडी है कंज्यूम करने के लिए। आप इसे दाल, चावल, रोटी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं और ये स्टोर की जा सकती है एक हफ्ते तक एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज के अंदर।